Hello गाइस, आपका हमारे YouTube channel Stock with Deep by ChetiLal Financial Services में फिर से स्वागत है। कीप इन्वेस्टिंग कीप ग्रोइंग। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी यहाँ पे पता लगता रहेगा। तो दोस्तों अगर हम पिछले कुछ दिनों की बात करते हैं तो मार्केट एक बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल सेशन से गुजर रहा है। देखिए क्या होता है कि अगर मान के चलो 20 पॉइंट 30 पॉइंट क्लोजिंग पॉजिटिव हो जाती है तो नेक्स्ट टाइम आपको देखने को मिलता है कि जब नेक्स्ट ओपन होती है मार्केट एकदम निगेटिव होती है सौ डेढ़ सौ पॉइंट। और अगर मान के चलो क्लोजिंग नेगेटिव हो रही है तो ओपनिंग पॉजिटिव हो जाती है और उसके बाद फिर दोबारा जो है एक क्लोजिंग, यानी कि देखिए क्लोजिंग दोबारा उसी दिन सेम डे में नेगेटिव आपको देखने को मिलती है। तो गिरावट के पीछे के बहुत सारे कारण हैं। और देखिए कल की बात करते हैं तो कल एक पॉजिटिव क्लोजिंग हमें देखने को मिली थी। इवन दो आज की बात करते हैं तो आज भी एक हमें मार्केट के अंदर पॉजिटिव ओपनिंग देखने को मिली थी, लेकिन अब की बात करते हैं तो करीबन करीबन सौ डेढ़ सौ पॉइंट निफ्टी अभी भी यहाँ पे डाउन चल रहा है। तो यहाँ पे करंट की बात करते हैं तो देखिए सौ डेढ़ सौ पॉइंट बताया, लेकिन अगर आप डेटा उठा के देखते हैं टाइम हो रहा है साढ़े बारह बजे के आसपास और देखिए गिरावट लगभग एक परसेंट की गिरावट यहाँ पे आपको निफ्टी के अंदर देखने को मिल रही है। और मॉर्निंग की बात करते हैं तो देखिए मॉर्निंग में सत्रह हज़ार सौ पे एक अच्छी खासी ओपनिंग हुई थी, सत्रह हज़ार सौ रुपये के आसपास, लेकिन वहाँ से गिरावट जो है लगातार आपको यहाँ पे देखिए चार्ट में दिख रहा होगा, गिरावट जो है कंटिन्यू लगातार आपको देखने को मिल रही है। और अभी भी देखिए एक जो लेवल था, जो एक सपोर्ट थी सोलह हज़ार आठ सौ, इसके पास जो है निफ्टी आ चुकी है। तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें क्या होती हैं कि जब गिरावट मार्केट के अंदर आती है तो वहाँ पे एक मौका भी बनता है। अब देखिए मौका ऐसा होता है कि आप जहाँ भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं वहाँ पे थोड़ा-थोड़ा सिप करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। और ये जो गिरावट है ना, इस तरह की जो गिरावट है, देखिए मार्केट में क्या होता है दोस्तों, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात होती है कि मार्केट अगर मान के चलो गिरती भी है किसी वजह से तो देखिए उठेगी भी, ये हंड्रेड एंड वन परसेंट है। देखिए कोई बड़ा ही हो जाए, जैसे रशिया और यूक्रेनिया का जो युद्ध चल रहा है, अगर मान के चलो वहाँ पे जो है कुछ बड़ा आपको देखने को मिल जाए तो वो बात अलग होती है। अदरवाइज देखिए जब मार्केट कितना भी गिर जाए, किसी भी तरह की कोई बैड न्यूज़ आ जाए, लेकिन देखिए हो सकता है कि कुछ टाइम बाद आपको उठते ही देखने को मिलेगी। तो ये जो strategy होती है यहाँ पे इन पॉइंट्स पे, वो strategy इस तरह की होनी चाहिए कि आप सिप करके यहाँ पे इन्वेस्ट करते रहे मार्केट के अंदर। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं सेंसेक्स की, तो देखिए सेंसेक्स के अंदर लगभग 600 पॉइंट की गिरावट आपको देखने को मिल रही है। और निफ्टी के अंदर अभी 150 पॉइंट की थी, 160 पॉइंट की थी, अभी 120 पॉइंट की हो चुकी है, 1.07% के आसपास। तो गिरावट वही है कि बढ़ती घटती रहती है। और अभी थोड़ा सा और जो है पौने दो सौ पॉइंट की गिरावट हमें यहाँ पे मार्केट के अंदर लाइव ही आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है।
यहाँ पे दोस्तों बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी की अगर बात करते हैं तो बैंक निफ्टी के अंदर भी लगभग 280 पॉइंट की गिरावट आज यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। और अदर बैंक्स की बात करते हैं तो देखिए एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है पॉजिटिव है यहाँ पे, लेकिन अदर बैंक्स जितने भी हैं कुछ ही बैंकों को छोड़कर देखिए जो तेजी है ना वो सिर्फ एक परसेंट आधा परसेंट की तेजी आपको देखने को मिलेगी। अदरवाइज जितने भी सारा का सारे बैंक्स हैं लगभग सबके अंदर आपको यहाँ पे नेगेटिव टेरिटरी के अंदर कामकाज होते हुए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। और बैंक निफ्टी में बात करते करते 310 पॉइंट की एक गहरी गिरावट यहाँ पे आपको आते हुए देखने को मिल चुकी है। और निफ्टी की बात करते हैं तो दोस्तों बात करते करते निफ्टी के अंदर ही 200 पॉइंट की तेज गिरावट, शार्प, एकदम शार्प गिरावट जो बढ़ती हुई जा रही है वो यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। और सेंसेक्स की बात करते हैं तो बात करते करते सिक्स सिक्स, लगभग सिक्स सिक्स जीरो पॉइंट्स की गिरावट यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। दोस्तों इसके पीछे की वजह, वजह का जानने की कोशिश करते हैं। इसके पीछे की जो सबसे बड़ी वजह जो निकल के आती है वो आती है यूएस के जो फेड है, वहाँ पे जो ब्याज दरें हैं ना, वहाँ पे ब्याज दरों में जो है बदलाव होने हैं, बढ़ने हैं। और देखिए उसी का असर अगर मॉर्निंग की बात कर लेते हैं तो देखिए डाउ फ्यूचर्स में एक आपको तेजी देखने को मिली थी नैस्डैक में, लेकिन दोस्तों अब की बात करते हैं ना करंटली साढ़े बारह बजे के आसपास की, तो देखिए गिरावट है ना जो ऑलरेडी सबके अंदर हो चुकी है। तो, अ, निफ्टी के अंदर तो गिरावट है, लेकिन जो डाउ फ्यूचर्स की अगर हम बात करते हैं, डाउ जोन्स की बात करते हैं, तो देखिए वहाँ पे गिरावट होने के बाद फिर दोबारा एक यहाँ पे प्लस पॉइंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है सब चीज़ के अंदर। एस एंड पी की बात करते हैं, जबकि भारतीय बाजारों के अंदर एक ज़बरदस्त गिरावट जो है वो बढ़ती हुई जा रही है। और अदर जो इंडेक्सेस हैं उनकी भी बात करते हैं तो यहाँ पे लगभग लगा के चलो आप सभी जो इंडाइसिस है ना वो पॉजिटिव क्लोजिंग पे, पॉजिटिव नोट पे हैं। दोस्तों डाउ फ्यूचर्स की क्लोजिंग वगैरह की तो देखिए डाउ फ्यूचर्स में जो कल तेजी थी वो थी 67 पॉइंट्स की और नैस्डैक में थी 28 पॉइंट्स की, तो इसी की बढ़त देखने को मिली थी। और एस एंड पी की बात करते हैं तो वहाँ पे भी 20% की जो है, ए, 20 पॉइंट्स की तेजी देखने को मिली, यानी कि जो क्लोजिंग हुई वो इकतालीस हज़ार पिछहत्तर, अ, इकतालीस सौ पिछहत्तर पे क्लोजिंग हुई है। तो यूएस फ्यूचर हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं। फेड ब्याज, अ, फेड आज ब्याज दरों में बढ़ोतरी का ऐलान करेगा। फेड 0.5% ब्याज दरें बढ़ा सकता है। बैलेंस शीट 9 ट्रिलियन डॉलर कम करने का लक्ष्य निवेशकों, अ, में ब्याज दरों को लेकर घबराहट है। तो देखिए ये जो चीज़ है ना, ये जो घबराहट है, देखिए क्या होता है कि, अ, जो यूएस की जो प्राइसेस है वहाँ से क्या होता है कि जब भी वहाँ पे प्राइस हाइक होते हैं तो जो वहाँ के लोगों ने इंडिया के अंदर पैसा लगाया हुआ है, क्योंकि देखिए वहाँ से सस्ते दरों पे पैसा उठाते हैं और वो इंडिया की मार्केट के अंदर लगाते हैं, और जब इंडिया की मार्केट के अंदर उन्होंने पैसा लगाया हुआ है तो वहाँ क्या होगा कि, अ, जब वहाँ पे जो है इस रेट से ब्याज दरें बढ़ जाएंगी तो वो जो लोड है एफ आई आईज़ के ऊपर आ जाएगा सीधा सीधा, क्योंकि देखिए वहाँ से पैसा उठाते हैं इंडिया मार्केट के अंदर लगाते हैं। अब देखिए वहाँ से सस्ते में उठाया हुआ है, अब वहाँ पे रेट बढ़ जाएंगे तो एफ आई आईज़ के लिए देखिए वो थोड़ी सी चिंता वाली बात होती है। वो क्या करते हैं कि अपना जो है रिस्क कम करने के लिए इंडियन मार्केट के अंदर सेलिंग स्टार्ट करते हैं। और जब सेलिंग स्टार्ट करते हैं इंडिया के अंदर तो वहाँ पे क्या होता है कि जितने भी शेयर्स के अंदर पैसा लगा हुआ होता है, यानी कि दो दो ढाई ढाई तीन तीन हज़ार चार चार हज़ार करोड़ की जब डेली के अंदर डेली सेलिंग आएगी एफ आई आईज़ की तरफ से, तो क्या होता है कि फिर मार्केट गिरना स्टार्ट हो जाती है। और वही जो असर है आपको यहाँ पे इंडियन मार्केट के अंदर देखने को मिल रहा है। अगर दोस्तों एफ आई आईज़ की सेलिंग की बात करते हैं तो लगभग सैंतीस हज़ार करोड़ रुपीज़ की सेलिंग अभी तक एफ आई आईज़ की हो चुकी है इक्विटी मार्केट के अंदर, अप्रैल के अंदर, अप्रैल मंथ के अंदर अंदर। तो देखिए जब इतना अमाउंट में लगभग सैंतीस हजार करोड़ का जो अमाउंट है वो सेलिंग पे आता है ना, तो मार्केट ऑब्वियसली गिरती है। और लोग बाग क्या होता है कि घबरा के लोग बाग भी निकलना स्टार्ट कर देते हैं। देखिए कोई भी शेयर अगर मान के चलो कंपनी मजबूत है तो वहाँ पे तो आपको बिल्कुल रुक सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी देखिए शेयर के अंदर मान के चलो थोड़ी बहुत मोनोपोली है या फिर किसी भी शेयर के अंदर हमें डाउट है कि भाई उठने में तो बहुत ज़्यादा टाइम ले जाता है लेकिन गिरने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लेता, तो देखिए वहाँ से आपको उन शेयर्स में बचना है। और देखिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटी भी इस तरह की जो मार्केट है वहाँ पे आपको मिलेगी। लेकिन जो डेटा निकल के आता है वो आता है दोस्तों सैंतीस हज़ार करोड़ की सेलिंग, जो कि बहुत ज़बरदस्त है। मतलब कि 2021 की बात करते हैं तो वहाँ भी इस तरह की जो सेलिंग है ना वो कभी देखने को नहीं मिली थी, जो अप्रैल के महीने में हो चुकी है। ये जो सेलिंग प्रेशर एफ आई आईज़ की तरफ से देखने को मिल रहा है उसी की वजह से निफ्टी भी यहाँ पे डाउन जाते हुए दिखाई दे रही है। और देखिए वीडियो में बात करते करते ही निफ्टी के अंदर करीबन करीबन हम बात करते हैं तो लगभग 50 पॉइंट्स की गिरावट अभी देखने को मिल सक मिल गई है आपको। देखिए यहाँ पे 1.22% यानी कि जब वीडियो स्टार्ट की थी तो वहाँ पे था 1% के आसपास गिरावट, और अभी जो बढ़ के हो चुकी है 1.26%, यानी कि देखिए कंटिन्यू एक पॉइंट्स में ना बढ़ती हुई जा रही है ये गिरावट। और अब यहाँ पे देखिए जो एक अहम और बेस जो बन जाता है वो दोस्तों वो बन जाता है 16,800, यानी कि अगर मान के चलो देखो लग तो रहा है कि 16,800 भी यहाँ पे टच हो जाएगा, इन केस अगर यहाँ से 16,800 टच नहीं होता है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट जो लेवल्स है ना दोस्तों वो यही है 16,800 का। अगर मान के चलो यहाँ से बैक हो जाता है, रिवर्स आ जाता है, तो देखिए निफ्टी के अंदर दोबारा कल आपको यहाँ पे तेज़ी देखने को मिल सकती है, जो हो सकती है 17,000 तक की, यानी कि 200 पॉइंट की तेज़ी देखने को मिल सकती है। अगर मान के चलो ये लेवल्स भी टूटता है, आपको ये बातें ध्यान रखनी है, ये लेवल्स भी टूटता है तो नेक्स्ट जो सपोर्ट है वो है सीधा 16,500। तो इन लेवल्स के लिए आपको ना यहाँ पे जो भी बाइंग करनी है वो सिप करके बाइंग करनी है। कोई भी शेयर आपकी नज़र में आ रहा है और वहाँ पे सिप करके बाय कर सकते हैं। और देखिए किसी कोई मजबूत शेयर है जहाँ पे आप ऑलरेडी फंस चुके हैं और एवरेज करना चाहते हैं थोड़ा बहुत, तो जब 16,500 तक आ जाए तो वहाँ पे उन लेवल्स पे एक एवरेजिंग भी बनेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। बाकी देखिए चांसेस निफ्टी के यहाँ से ऊपर उठने के ही हैं, क्योंकि बाजारों में नैस्डैक फीचर्स की, डाउ फीचर्स की अगर बात करते हैं तो वहाँ पे एक तेज़ी है, तो यहाँ भी जो तेज़ी का मूड माहौल है वो जल्दी ही बनना चाहिए। और बाकी देखिए किसी तरह का और भी कोई अपडेट आता है तो वो तुरंत हम अपने चैनल के ऊपर अपडेट करेंगे। तब तक के लिए चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।